हलो स्टुडेंट ये है क्लास फिप्थ एक्सरसाइज थ्री यह बुक है और एक बार बुक दिखा देते हैं बुक कौन सी है बुक कौन सी चल रही है हमारे काल कड़िवी में ये चल रही है दिखा है रही है क्रीट डिवाइज्ट मैञाहिट्पाइक्स मेड इजी की है ठीक न हालाकि इनका यूट्यूब चैनल भी हमें लगता है जर लोगों बना हुआ है चलो चख करेंगे इसका ठीक न है तो मेड़िवी की है ये क्रीटू रहरे काल कड़िवी में ये ही चलती है तो आज हम question number दूसरा distance करने वादे हैं तो ये question number दूसरा है convert each of the following fraction into decimal हमें हर fraction को decimal में convert करता है ठीक है तो सबसे पहला पहला नियम ये है कि अगर denominator में 100, 1000, ठीक है 10,000 ये 10 में से कोई number हो ठीक है ना तो बहुत आसान होता है उसको decimal में convert करना जैसे इसके नीचे कितना है 10 तो हमें पता इसका answer इतना ही आएगा डारेक्ट लग दो ठीक लेकिन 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 तुम्हें एक चीर ध्यान देनी है कि इसके नीचे कितने 0 है तो इधर से left side की तरफ count करके एक digit count करने के बाद पॉइंट लगा देंगा क्यों क्यों क्योंकि कितने 0 थे तो यहाँ पर answer आजाएगा 1.5 ऐसे इसको यहाँ पर कितना है यहाँ पर 100 है तो इसका answer भी इतना ही आएगा 144 आएगा ठीक इसके पीछे कितने 0 है दो 0 है दो डिजिट count करके point लगा दो यहाँ पर point आजाएगा ठीक और यहाँ पर भी ऐसे ही लगएगा इसका answer भी इतना ही आएगा 1056 दो डिजिट है इसके पीछे मलब दो 0 है तो दो डिजिट count करके यहाँ पर two digit count करके यहाँ पर point लगा देंगे ठीक और यहाँ पर होगा 999 और यहाँ पर एक zero है ठीक है तो एक number count करके point लगा देंगे ठीक है अब यह अलग type के question है जैसे यह mixed fraction में दिया हुआ तो सबसे पहले इसको सही करो 8 4 जा 8 चकोबर 30 तिन 35 यानि 35 by 4 8 4 जा 32 plus 3 35 है ना 4 अब क्या करना इसको point में divide करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें इसको divide ही करना पड़ेगा तो divide करना अगर आता है मैं side में divide करके बताता हूं जैसे यहाँ पर लिखा है 35 को divide करना है किस से 4 से तो 4 से डिवाइड करो ठीक तुम्हें पता है कितनी बार जाएगा 48 जा 32 ठीक कितना बचा 3 point लगा 0 बढ़ाओ 47 जा 28 ठीक कितना बचा 2 फिर यह 045 जा तो आंसर कितना आ गया 8.75 यहां इसको भी divide करो 9.22 अब इसको divide करो ठीक न तो divide कैसे करेंगे तो divide करने यहीं बता देता हूं जीखो अभी यहां 20 लिखोगे यहां 9 लिखोगे और ऐसे अब जो तुम divide करने चले तो तुमने का सर यह तो बहुत चोटा है फिर क्या तो पॉइंट लगाओ और जब यहां पॉइंट लगाओगे तो यहां एक 0 बढ़ जाएगा के शो कि बिटा पापा पढ़ा रहा है पिटाई होगी अगर बोलेगा ठीक है ना तो 24 जा 24 जा कितना हुआ 80 ठीक है और यह हुआ 10 कितना बचा 10 अब एक बार पॉइंट लगा चुके है तो 0 आटोमेटिक अपने आप उतर आए गए तो 25 जा कितना हो गया 100 तो इसका अंसर कितना आ गया 0.45 अब कुछ बच्चे सोच रहें गों सर यहां तो क्यों 4.45 था आपने यहां 0 क्यों लगाया बटा तो ऐसा होता है कभी कोई पॉइंट वाला नंबर होता तो उसके पीछ आगे हम एक 0 लगा लेते हैं क्यों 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 कि माल लीजिए मैंने यहां ऐसे लिख दिया आंसर में लिखा हुए और टीचर को ना दिखाई दिया वो क्य पॉइंट अब क्या है जब टीचर आचानक इस नंबर को देखेगा तो एक बार वो सोचेगा कि यार यह पहले 0 क्यों लगा रखा तो गौर से देखेगा तो यह पॉइंट लगा हुआ है इसलिए हम थोड़ी सावधानी बरतने के लिए शुरुआत में क्या करते हैं यहां इसना पर 11 by 5 है 11 यहां हमिए क्या करना पड़ेगा इसको डिवाइट करना पड़ेगा क्या करोगे 5 तू जा 10 कितना बचा है वागवाउन प्वाइट लगाऊ-जीरो बढ़ाओ-वाइट-उ-बैट-ट्यू पोइंट-ट्यू ठीक हो ना हमने डेशिंसरे में बदाल दिया 5 जा कितना हो गया 60 तो कितना आ गया इसका अंसर इसका अंसर आ गया 3.5 ठीक है यहां पर देखो क्या है एट एट जा 64 और 64 में 7 जोड़ेंगे तो 71 अब बिटा मैं एक हाथ में यह मोबाइल पकड़ा हूं एक हाथ में यह ठीक है तो मेरा दिमाग नहीं बढ़े देख रहें ना मैं गलत ना हो पाई है सही है आगे बड़ा हाँ तो कितनी बार जाएगा एट बार कितनी बार जाएगा एट बार कितना हो गया 64 कितना बचेगा 7 पॉइंट लगा 0 ठीक है हाई नियुक्त बार कितना बार कितना बार जाएगा 6 फिर जेरो यह ना फिर ना फिर फिर चार जिरो अट पंचे चार जिस ठीक है तो कितना है 8.875 ठीक है अब यह क्या करोगे 25 तूजा 50 50 प्लस 4 कितना आ गया 54 अपॉंट 25 ठीक अब इसको डिवाइड कर लो तो यह 54 हो गया और यह 25 से डिवाइड करो कितनी बार जाएगा कितनी बार जाएगा 6 ठीक तो कितना आ गया 2.16 तो यह हो गया सारे कोश्चन ठीक है तो यह हमने एक्सरसाइज 3 कंप्लीट करा दी तो अगर तुमें यह कोश्चन समझ में आते हैं ठीक है तो इन्हें लाइक करना सुस्क्राइब करना और थोड़ा हमने फास्ट पढ़ा है बेटा क्योंकि इससे क्या होता हमारा वीडियो बहुत लंबा हो जाता और अपने पास बहुत ज़रा समय नहीं है सोचेंगे आगे चलके अगर हमारे पास बढ़िया बहुस्ता हुई तो हम एक एक कोशन समय ले करके समझाएंगे अभी हमने बस जल्दी से हमने तुमें सुल्यूशन देने की कोशिस की हैं ठीक है बटा?